बिस्मिल्लाइ रख्मान रहीम असलाम अलेकिम लिए स्टुरेंट्स आपका जो टॉपिक है हमारा वो है मॉडुलेशन चेप्टर नुबर 16 का लास्ट टॉपिक और इंतहाई असान टॉपिक है इसको समझने के लिए स्टुरेंट्स आप एक मिसाल लें के ट्रेन और पैसिंजर्स जो ट्रेन है उसका काम है पैसिंजर्स को लेना किसी प्लेटफॉर्म से यनि रिसीव करना और फिर उन्हें आगे कहीं पर पास आउन कर देना तो यह जो कैरियर वेव है जो चैनल नेम भी होता है जैसे FM 106 है ना तो यह 106 के आगे एक यूनिट होता है मेगा हर्ट्स यानि 106 मेगा हर्ट्स की फ्रिक्वेंसी यह एक कैरियर वेव है यह ट्रेन की तरह है अब जो रेडियो स्टेशन पर बैठा एक शक्स है जो बोल रहा है वो low frequency signal है वो low frequency signal जो बोल रहा है उस low frequency को उस high frequency signal के साथ हमने modulate करना और फिर transmit करना है space में ताके concerning low जो हैं जो FM या AM यूज कर रहे हैं वो उसको receive कर सके तो modulation simply क्या है एक low frequency audio signal को एक high frequency carrier wave के साथ जोड देना, मिला देना, mix कर देना उसको superpose कर देना This process is called modulation The carrier wave can be of both types Amplitude modulation भी हो सकती है और FM जो है आपके पास frequency modulation के लिए भी हो सकती है Amplitude and frequency modulation में basic difference जो होता है वो frequency का होता है अच्छा अब इसमें सबसे पहले हम चलते हैं modulation में तो यहाँ पर on air कोई शक्स radio station पर बैठा हुआ है ठीक है वो जो बोलेगा वो एक low frequency signal होगा microphone में यह low frequency signal एक carrier wave के साथ एक external circuit के तहत superposition की जाएगी और आगे फिर इस signal को transmit किया जाएगा तो अब समझते हैं कि amplitude modulation क्या होती अगर इन दोनों को मिलाने से जो carrier wave है उसका सिरफ amplitude change हो तो इस modulation को हम नाम देंगे amplitude modulation का यानि इस चेंज इस the amplitude of the carrier wave इस bandwidth हम कहते हैं signal carrying capacity कि कितनी frequency से कितनी frequency तक हम इस से signal transmit कर सकते हैं तो students 540 kHz से लेकर 1600 kHz तक यह frequency use होती amplitude modulation जो है या आज कल इतनी जादा common नहीं है जादा हम mobile phones के जरीए जो है वो frequency modulation पे train है तो amplitude modulation अगर आपने सुनना है तो आपको फिर पुराने radio sets जो है सुनने के लिए तो यह आपके book diagram है एक high frequency signal एक low frequency signal के साथ merge किया जाएगा तो यह amplitude of the carrier wave चेंज हो जाएगा secondly एक चीज़ important के amplitude modulation जो है यह long range communication के काम आती यानि अगर आप पाकिस्तान में बैटके साथी एरेबिया की news सुनना चाहते हैं radio पर तो फिर आपको AM settings पर जाना पड़ेगा amplitude modulation पर क्योंकि इनकी जो frequency है वो FM से thousand times कम है लहाजा यह बड़े-बड़े distances को easily cross कर सकती है दूसरी तरफ frequency modulation जो है उसमें क्या होता है कि जब हम low frequency signal को high frequency signal के साथ merge करेंगे तो students यहाँ पर आप गवर से देख सकते हैं कि amplitude सारी wave का अभी भी constant है changing किसमें नजर आ रही है frequency में कुछ points पर frequency high है कुछ points पर frequency low है अच्छा कहां पर frequency high और low होगी तो sound wave में जो low frequency signal उसमें जो higher amplitude है वहाँ पर frequency higher हो जाएगी जो negative amplitude है वहाँ पर frequency signal low हो जाएगा तो इस तरीके से अगर carrier wave की frequency change हो तो this modulation is called frequency modulation हमारे mobile phones में mostly reduce option में FM यूज होता है FM की जो bandwidth ता है students वो 88 MHz या 89.5 MHz से लेकर 108 MHz तक हो सकता है लेकिन ये जो हैं ये short range communication के लिए यूज होती है amplitude modulation तो that's all about modulation अग्ले लेक्चर में जल्द हाजिन होंगे अपना ख्याल रखियेगा अल्ला हाफिज